हेई गाईज वालकम बाक टो मिस्टर व्यास और आज इकज़कली बात करेंगे कि आप आपकी साइट पे लेंडिंग पेज पे किस तरीके से एक इमेल सब्सक्राइबर का पॉप अड़ कर सकते हैं और कैसे उन इमेल को ग्रैब करके उन लोगों को आप इमेल भी डाल सकते हैं इससे एडवांटेज यह होता कि आपकी साइट पे आने वाला हर विजिटर को आप इमेल डालके आपके जो एक्जिस्टिंग ब्लॉग से या पी पेजे से उन पे एक इमेल ले सकते हैं और साथी साथ अगर आप एफिलेट पांकेटिंग करते हैं तो वहां से इमेल इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके डेफिनिटल अपने अपिनियंस पताना मत बुलेगा जले गाइस शिरू करते हैं सो गाइस हम लोग आ चुक है डेक्स्टॉप की स्क्रीन पर यहां पर हम चलेंगे थोड़ा बेसिक से बिकाज बहुत सारे बिगने रहे आफिर जो एक्सपर्स भी है देवन डॉन लोग किस तरीके से कॉन्फिगर करना है सबसे पहले चीज़ बात करते हैं कि जब भी इमेल मार्केटिंग आपको आपकी साइट पर करनी है तो यहां पर दो इंपॉर्टन फैक्टर होता है पहला फैक्टर यह कि आपकी साइट पर एक पॉपप का विंडो दिखना चाहिए जहां पर यूजर अपने इमेल आइडी को सब्मेट करें एक होता है जिसे कहते हैं मेल मंच बैसिकली यहां पर आपकी साइट पे किसे भी तरह का आप कॉपप कंवचर कर सकते हैं दूसरा आप यूज़ कर सकते है वो होई Hello Bar इसको मैं पहले किया करता था लेकिन अभी मैं मेल मंच पर स्विच हो गया हूँ तो गाईस ये भी एक Free का ही टूल है जिसके Help से आप आपकी साइट पे एक Pop-up वीडियो क्रियेट कर सकते हैं जो कि आपके Landing Page पे Create होता है और तीसरा है जो कि अभी Elementor का प्रगिप अगर Elementor जो Website का Page Builder उसको आप यूज़ कर सकते हैं तो गाईस उसमें भी एक Option आइड हुआ है Pop-up एड्स लेकिन वो एक Premium Version है तो आप उसको यूज़ नहीं कर पाएंगे तो अगर आप Elementor को यूज़ करते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बताएगा उस पर मैं separate वीडियो बनाऊँगा क्योंकि अभी नई सैट पे मैंने Elementor के Through में Pop-up क्रियेट किया हुआ है जो था bit advance है तो definitely guys अगर आप जानना चाहते है कि Elementor के Through किससर के साथ Pop-up को आड कर सकते हैं कमेंट करके बताएगे तो आज हम बात करेंगे या तो Hello Bar के helps आप कर सकते हैं या फिर मेल मंच तो यह तो पहला तरीका हो गया जहां पर आप Pop-up क्रियेट कर सकते हैं ताकि यूजर इमेल आइडी फील्ड करें और वो डेटा आप तक पहुंचें अब यह दूसरा के लिए आता है और वो होता है कि एक्जर कली सीमेल को ग्रैप कहां करें कौन से एकाउन में जाकर करके आम इसको सब्मिट करना है तो उस केस के अंदर जो सबसे बैस चाहे वो आप Hello Bar यूज़ करें चाहे आप मेल मंच यूज़ करें चाहे आप Elementor का किसी के भी साथ में integrate कर सकते हैं तो इसको definitely आपको यूज़ करना है तो सबसे पहले आप शुरुवात होती है बेसिक से करनी है तो हमें करना है सबसे पहले मेल चिंप के अंदर एकाउंट बनाना है वो प्लैक्फोर्म जहां पर हमारे email साएंगे तो कैसे करना है तो simply आपको यह free account है तो simply आपको इसके sign up में जाना है और वहाँ पर जाकर sign up करना है that's completely free और वहाँ पर कुछ premium plans पर आएंगे आपको free वाला option को choose करना है आपकी site का domain name मांगेगा जिस site को आप integrate करना चाहते है you are smart enough अगर blogging करता है तो आप basically simple sign up का process create कर देंगे आपको email generate होगा और इस email स आपके account को activate करना है तो यह तो process हो गया account के से create करना है क्योंकि यह basic process है जो आप basic अगर आप sign up के process को जानते है gmail account कैसे similarly इसमें भी process है आप अपने site का नाम दीजिए domain का नाम दीजिए and बाद में जाकर के free वाला account को option को चूज किज़ किज़ वाँ subscription का भी आएगा then you are in जैसे यह पीन आते हैं तो जहां पर देख सकते हैं यहां पर मैं मेरे account के अंडर हूँ तो हम dashboard पर चलते हैं तो जैसे ही आप एक बार login कर लेते हैं तो आपको इस तरीके का dashboard दिखेगा जहां पर आप as a user connected है right guys तो इसको मैंने जैस अभी sample के लिए पहले से create करके रखा है और एक email id को भी generate करके रखा है तो यहां पर आपको कुछ और ज्यादा करने की जरूत नहीं है तो जैसे आप login करते हैं आपको इस तरीके का account दिखेगा initially okay अभी हमारा यहां पर काम क्या है we have to just add one of our site जिस site के थ्रूँ email यहां पर आएंगे उसके लापको क्या करना है यहां पर जो आपका user name होगा वही पे एक option रहेगा connected sites उसको simply click करना है पिर आपकी site का domain name आपको निकालना है यहां पर sample purpose के लिए मैंने एक site लिए हुई है तो ह जैसे अप connect पर click करेंगे तो automatically यहां पर वो option दिखाई तो guys basically यहां पर जो मैंने एक site को open किया है तो मान लीजे कि यह मेरे एक dummy sites है और इस site को में mailchimp के साथ में mailchimp के साथ में add करना जातो हो एक dummy sites है ठीक है हम यहां पर pop-up add करेंगे मैं वापस से mailchimp के account में आऊंगा वहा यहां पर elementor के नाम से तो definitely guys ठीक है हम पहले सबसे बहले बात करेंगे wordpress की तो यहां पर wordpress पर आपको click करना है और जैसे wordpress को click करता है तो वहां पर आपको पुछेगा site का URL यहां पर site का URL दाना है और यहां पर नेम साथ है तो basically आपका जो एक account के अंदर free account के अंदर एक एक code मिलेगा ओके यही code ले जाकरके आपको आपकी site पर add करना है जैसे आप देख सकता है तो this is the code इसको आपको use करना है और simply आपको आपकी site के theme के header के section के नीच अगर आप AdSense के add code को add करना जानते है तो इसको भी जानते है तो आपको appearance के section के अंदर आना है उसके अंदर theme editor के और यहां को right inside में themes की file दिखेगी वहां से themes header पर आपको click करना है जैसे ही header पर click करते है तो इस तरीकी का code निकल के आता है चाहे वहां पर code में differences हो सकता है based on the themes लेकिन header themes.header पर आपको click करना है यहां पर जैसे आपको ऐसा दिख रहा होगा उसको थोड़ा scroll down कीजेगा और ज इसके नीचे थोड़ा सा हम scroll down करेंगे तो यहां पर header close हो रहा है तो हमें क्या गरना है header के tag के close से पहले हम यहीं पर उस code को paste करेंगे जैसा कि basic site को verify करना है just code को paste करना है और थोड़ा सा नीचे आके scroll करके update file पर click कर देना है यह process जब आप कर देते हैं तो आपको वापस MailChimp के अंदर जाना यहां पर थोड़ा सा time लेगा वो definite low score को push होने पर और यहां पर आपको check connections पर click करना है और जैसे check connections पर कहते है तो यह आपको बोल रहा है कि तो थोड़ी देर के लिए आपको आएगा definitely आएगा so let's bit wait और जैसे आप इसको refresh करते जाएंगे तो आपको पता करता हूं तो let's see यहां पर देख सकता है site connected right अगर मैं नीचे जाकर देखता हूं तो वहां पर आपको वही option दिखेगा जैसे वापस यह मुझे बोल रहा है को site को add कि अभी आपकी बार में try करूंगा तो मुझे बोलेगा कि आपकी site already connected है तो आपको page refresh करना है और जैसे आप refresh करेंगे तो automatically आपको पता लेगा जैसा अभी यह बतायागा कि क्योंकि already connected है that means कि बोलेगा कि unable to retrieve code क्योंकि यह already exist करता है तो यहां पर इस तरीकत आपकी site connect कर दी अभी जैसे site connected पर click करेंगे तो automatically वहां पर एक option आपको दिखेगा कि यह आपकी site है इसके नीचे की audience और basically as in initially definitely देख सकते this is your site and basically यही है कि हमारा site यहां पर connect हो चुका है तो यह तो पहला पार्ट है कि हमने कैसे MailChimp के अंदर account create किया अभी बात आती है audience की तो यहां पर जीक option होता है audience वहां पर आपके जितने भी emails अभी हम MailChimp को connect करेंगे हमारी wordpress के site के अंदर यहां पर देख सेकता है अभी दो context क्योंकि initially मैंने create किये थे तो लेट सी कि अभी हमें क्या दिखेगा इसमें एक तो आपका खुद का admin का email लेता और एक अगर किसे ने subscribe किया होगा जो कि मैंने test के डाइम पर add किया था ओके यह तो पहला पार्ट हो गया अभी क्या करना है हमें मेल मंच को एड करना है हमारी site पर जहां पर pop-up का window हमारी site पर दिखेगा थाकि कोई भी user एंटिक रहे तो वह email हमें मेल चिम के अंदर दिखाए दें do not be confused so basically उसके अंदर आपको एक plugin इंस्टॉल करना होगा तो आपको install plugin के section के अंदर जाना है और यहां पर टाइप करना है mail munch तो mail munch के नाम से plugin है वह आपको अपकी site पर add करना है तो जले इसको load होने देते है then let's add it so यहां पर मैं search करता हूँ mail munch okay तो जैसे आप mail munch को add करेंगे तो automatically यहां पर आपको दिखाई देगा सबसे पहला option mail chimp forms by mail munch तो आप देख सकते है यह mail chimp के through ही दिया हुआ है ताकि आप इसको easily integrate कर सेगे वन दोनों के icon भी same है आपको install करना है then activate करना जैसे activate करेंगा तो यहां पर एक option दिखाई देगा mail chimp के नाम से और उसके इंदर हमें एक pop-up का paid add करना है ठीके तो let's read इस account को एक बार activate होने देते हैं और जैसे activate होगा तो हमें वह option visible होगा आप देख सकते हैं यहां पर option आ गया है और यह बोल रहा है कि इसको connect करो हमारे mail chimp के account के साथ में मैं simply इसको connect करता हूँ जैसे connect करो हमा तो वह मुझे username और password बोल लगा तो यहां पर आपको username और password देना है mail chimp का जिसका account अभी हमने recently किया है और इस website के साथ में connect किया है तो मैं फड़ावर से उसके साथ connect करता हूँ तो यहां पर हमें username प्रोवाइड करना है जो कि हमने वहां पर दिया था उस account के activation के टाइम पर तो मेरा username था मिस्टर व्यास टेस्ट और यहां पर हम password डालेंगे जो भी password है और simply आपके account को connect करना है तो यह आपकी site को login करने के try करेगा और यह process हो गया मतलब कि अभी हमारा mail chimp mail manch के साथ connected हो गया है अब देख सकते हैं यहां पर connect हो चुका है तो आपकी बार आप जो भी pop-up create करेंगे तो automatically emails वहां पर जाना चालो हो जाएंगे तो यह तो process हो गया connections का इसके बाद ही बोल रहा है कि अभी बताओ भाई कि यहां पर आपको कौन सा option choose करना है मतलब कि यहां पर जो form create करोगे वह वहां पर जाके कहां पर add होना है तो यहां पर definitely आपको कुछ options यहां पर दिखेंगे तो let's see कि पीछे मैंने कुछ connect backend में click कर लिया तो basically वहां पर एक मैंसे audience के आपको list choose करनी है वो list जहां पर exactly आपके emails चाहेंगे जैसे मैंने बता है कि आपको MailChimp के अदर एक audience के list create होती है तो यह multiple list पर create कर सकते है तो मैं यहां पर create करूँगा एक list okay तो यह मैं click करता हूँ य जैसे मैंने बता है कि वहां पर audience हमने test के नाम से create किया था तो आपको simply इस list को choose करना है मतलब कि मेरे जो भी emails आएंगे वो list के साथ add होने चाहें ओके यह process जैसे आता है तो यह बोलेगा कि अभी आपका form create करो तो simply आपको create your first form पर click करना और यहां पर हमारा process होता है कि आपक में grab करता है और around 10,000 emails से free में बेचता है इसके उपर अगर आपने cross किया तो आपको इसका paid plan लेना पड़ेगा तो up to 2,000 इस good enough और इस से better कोई option नहीं है और कोई दूसरा free version भी नहीं है तो up to 2,000 is good enough तो आप देख सकते है सबसे पहला आपको template चूज करना है तो मेरी साइड आप MRVS पो देख सकते हैं यह वाला template है यह चूज कर सकते हैं यह सारा premium version है तो हमारे पास दो option बसता है तो चलिए इसको चूज करता है यह हमारा template है इसको configure करेंगे ठीक है इसको नाम दे जाते हैं यह हमारी एक तरीके सा हमारा पर save रहेगा तो हम दे देते हैं इसको welcome जो अपडेट से इसमें मुझे कुछ add करना तो यह सो यह विजिबल होगा यहां पर क्या चाहिए अंदर क्या चाहिए thank you email और जैसे को submit करता तो वहां पर thank you का message आना चाहिए वह यहां पर choose कर सकते हैं और यह वाली सारे चीजे यहां पर आप लास हलते हैं इसके वाद आपको next step पे जाना है यह आपको समझ में आगे मनलब कि क्या क्या changes करना है next step में appearance इसके colors code को change करना है या फिर animation जैसे यह खुलता है तो किस तरीके से खुलना चाहिए कि आपको flying आना चाहिए तो आप देख सकते है कैसे pop-up आ रहा है यह आपको जो भी changes करना है you can do that so basically bounce down swing कर सकते है या फिर जो भी आपको मेरा इस तरीक एक option हो तो मैं swing करता हूँ इसके बाद next करना है तो आपको इस तरीके से basic settings करते जाना है कुछ-कुछ premium features अभी यहाँ पर जैसे आप देख सकते है mostly user को क्या चाहिए हमें क्या चाहिए एक user का first name और दूसरा उसका email आईडी तो एक option और security default रहता है email ओके तो हम एक नया option एड़ कर सकते हैं यह सारा option देख रहा है कि बाई first name कि मुझे first name भी चाहिए उस बंदे का ताकि मेरे पास email लालूंगा जब भी उसको तो मेरे पास data रहे कि हाँ भाई mister यह और यह इसकी email आईडियो के तो मैं इसको first name को उपर गर दिया है यह mandatory है तो आपको इसको click करना तो यहाँ पर star आजाएगा मलब दोनों entries mandatory होगे तभी वो subscribe कर पाएगा तो यह basic changes आपको click करना मैं इसको done करता हूँ इसको done करता हूँ यह हमारा काम हो चुक है अगर आपको ज्यादा detail चाहिए mobile number और something तो आप वो भी add कर सकते हैं इसके बाद मैं इसको next पर click करता हूँ यहाँ पर behavior का section आएगा तो guys इसमें को ज्यादा changes करने की नहीं है कि कितने second में दिखना चाहिए loading delay frequency कितनी बार में दिखना या basic setup से जो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं next पर करना है और जैसे next करता है तो यहाँ पर publish form पर आपको click करना है then finish जैसे यह आप यह process करते हैं मतलब कि आपकी site पर pop-up create हो चुका है हम test करते हैं कि क्या वह चीज काम कर रही है नहीं कर रही है तो इसको load होने देते हैं इसके बाद preview के section में जाकर हम check करेंगे तो आप द क्लिक करते हैं तो automatically यहाँ पर हमें वह pop-up दिखाई देगा जब भी कोई भी आपकी site को open करेगा तो वहाँ पर वह pop-up किस सरी किसे दिखाई देगा अगर कोई changes करना है तो आप previous section में जाकर के बार-बार edit mode में जाकर के उसको फिर से वह जो भी changes करने कर सकते हैं so basically आपको द email id हमारे MailChimp के जिसे में इसको subscribe पर click करता हूं नाम आ गया है thank you for subscribing बंदा यहाँ पर close को click करेगा और हम जाकर करके हमारे account के अंदर check करेंगे कि यहाँ पर कुछ जाकर add हुआ है नहीं इसको refresh करते है earlier सिफ दो accounts थे ओके दो email id थी and now let's see कि तीसरा भी email id होना चाहिए क्योंकि यह अभी recently किसी user ने subscribe किया है here guys you can see like basically this audience has three contacts और three है अगर आप देखना चाहते है तो यहाँ पर view context पर click कर सकते हैं और view context पर click करने के बाद में आपको जो भी email साते हैं मलब जो भी लोगों ने subscribe किया हुआ है उनका नाम और email address जो कि आपने वाँ पर required रखा था वो दोनों का तो guys इस तरीके से definitely आप एक अच्छा कासा pop-up आपके landing page पे आप add कर सकते हैं सबसे बड़ा advantage किया पता है अभी MailChimp में जाकर करके आप कोई campaign create कर सकते हैं अगर मेरा पुराना account open होगा तो I can show you otherwise it's hard to show you so basically वहाँ पर मैंने कुछ campaigns create करके रखे तो I will show you इसके बद क्या होता है कि आपके email सार आपके पास आ चुके रहाई तो आप एक automatic campaign setup कर सकते हैं और वो campaign क्या करेगा basically वो campaign आपको email पुश करना में मदद करता है जैसे आपकी site पे post publish हुआ तो automatically यहाँ पे आप setup कर सकते हैं वो setup इस तरीके से रहता है कि जैसे ही मेरा नया कोई भी post मेरी site पर publish हो या वो एक weekly basis पे आते हैं और मैंने एक email सेट कर रखा है कि जहां पर आपको जो email मिलेंगे वो I think जैसे कोई आज मैंने post publish किया तो उसका email आपको आता है कल तो गई इस तरीके से मैंने setup किया तो I will show you कितने वहाँ पर subscribers है और कितने लोगों ने subscribe कर रखा है और कितने लोगों को email deliver होता है तो हो सारी की सारी चीज़े आप यहां पर देख सकते हैं तो यहां पर स्क्रीन पर देख सकते हैं यहां पर एक काउंट है मार वियास आईडीय का जहां आप पर करीब-करी 422 contacts है और यहां पर देख सकता है अर्लियर यह यहां बार में यूज करता था तो वहां से जितने भी context से वह मैंने सारे सारे यहां पर मूव किये मेल्चिम के अंदर और अभी रिसेंटली बाकी जितने पर एड़ हो है वह सारे के सारे मैंने मेल मंच के थूँ एड़ के तो यह आपकी context से अगर आप देखना चाहते तो वीव कांटेक्स पर जैसे क्लिक करेंगे तो जो यूजर्स वहां पर एड़ हो है similar kind of users आपको यहां पर दिखेंगे करीब 404 पीपल और उन्होंने कहां कहां से इसको subscribe किया हुआ है वो अभी जैसे मेल मंच के तरुक किया हो तो मेल मंच दिखाए देगा और वो इस तरीके साब को सारी के सारी list यहां पर load होगी लेकिन अभी करना क्या होता है exactly guys तो आपको यहां पर campaign के section में जाना होता है and let's see कि किस तरीके के campaigns मैंने create कर रहे है और जैसे ही वो email कौन से टाइम पर trigger करते है तो अगर आप हमर सब्सक्राइबर है तो definitely you guys are getting this thing लेकिन अभी उसमें प्राब्लम यह होगी कि वहां पर कुछ crypto currencies वाले भी है और वहां पर कुछ blogging वाले भी इसलिए मैंने वहां पर एक special section add कि है कि आपको field of interest लालना है तो आपको specific emails सी आएगे तो देख सकते हैं कि यह already running है कुछ campaign post कर रहे है तो कुछ running है यह campaign देखता कि ऐसा है तो हम देखेंगे कि यहां पर view email जब किसी भी को भी email आता है तो किस तरीके का email आता है तो अब देख सकता है let's open it और इस तरीके का view वहां पर देखता है अगर कोई करता home page पर जा सकता है यहां सो site पर जा सकता है तो इस तरीके साब mail munch और MailChimp के help से आपकी email conditions को grow कर सकते हैं और साथे साथ आपकी जो readers है उसको permanently visitors के अंदर convert कर सकते हैं इस पर पूरा strategy में लेके आओंगा definitely लेकिन this is all about what we call the email marketing अगर आप affiliate marketing करते तो यह सब सब बास्ट समझ में आगे और वी step by step हर किसी का advantage कौनसे free platform है कैसा integrate करना है and if so comment करके बताए वीडियो को like कीजे और चैनल को subscribe करना मत बुलिएगा आज के लिए इतना है फिर मिलेंगे एक लिए वीडियो कंदर तब तक के लिए जाए जाए भारत